भाषा जोड़ने का काम करती है, हमारे पूरे भारत को जोड़ती है हिंदी भाषा। तो आज Hindi Diwas के शुभ अवसर पर मैं और मेरे सहपाठी आपके सामने एक कहानी प्रस्तुत करने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक है दयालुता की बात।
पिछले महीने मैं अपने पिता के साथ अपनी दवाइयाँ लाने के लिए राजधानी मेडिकोज गया था। कोविड 19 की वजह से सभी सोशल डिस्टेंसिंग में खड़े थे और हम भी अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। मुझे अपने बगल वाली महिला की आवाज़ सुनाई दे रही थी। वह अपने शुरुआती तीस के दशक में थी और फार्मेसी तकनीक से बात करते हुए व्याकुल दिखाई दे रही थी। यह स्पष्ट हो गया कि उसे अपने बच्चे के लिए दवा की आवश्यकता है। जब मैं इंतजार कर रहा था, मैंने उसे उसके डॉक्टर के साथ फोन पर सुना, यह पता लगाने की कोशिश कर रहा था कि क्या कोई और दवा है जिसकी कीमत इतनी अधिक नहीं है। वह बहुत परेशान थी और उसके गालों पर आँसू बह रहे थे जब फार्म और फिर मैंने अपने पिता के साथ इस मामले पर चर्चा की, और फिर मैं चुपचाप उसका हाथ पकड़कर बाहर निकला और उससे कहा कि मैं उसकी मदद करना चाहता हूँ। महिला मेरे पीछे रो रही थी और जैसे ही मैंने दवाओं के लिए भुगतान किया, फार्मेसी तकनीक मेरे हाथ के लिए पहुँच गई। मैंने उसकी ओर देखा और देखा कि thank. हम सभी को अपने अपने तरीके से योगदान देना चाहिए क्योंकि हम दूसरों को ऊपर उठाकर उठते हैं। शुक्रिया।
आशा करता हूँ आपको हमारी कहानी अच्छी लगी होगी। Dron त्यागी, Aryan अनेजा, Liza तनवर द्वारा प्रस्तुत। देखने के लिए धन्यवाद।